जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम सभी को मालूम है, कोई ऐसा किसान नहीं है जो धान की खेती से अछूता हो। और ये भी हम जानते हैं कि कुछ लोग बिजाई से और ज़्यादातर लोग जो है पौधरोपण के जरिए धान उगाते हैं। लेकिन धान की खेती यानी कि धान की नर्सरी तैयार करते समय हम कहीं ना कहीं कुछ कमियां छोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है, हमारी धान की पौध अच्छी नहीं होती है और इसका असर जो है उत्पादन पर आता है। तो दोस्तों, इसलिए आज हम इसी के बारे में जानते हैं कि धान की नर्सरी कैसे तैयार करें और इस दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखें जिससे कि हमारी धान की पौध अच्छी हो, स्वस्थ हो और रोग रहित हो, और उससे क्या होगा, हमारा जो है धान का उत्पादन काफी अच्छा होगा। तो दोस्तों, आइए हम इसके बारे में विस्तृत रूप से जानते हैं। लेकिन जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, धान की नर्सरी तैयार करते समय सबसे पहली चीज ये होती है कि हमें धान की किस्मों का चयन करना होता है। आज हम कुछ प्रमुख किस्मों के बारे में जानते हैं जिनसे कि अच्छी पैदावार की जा सकती है, जैसे कि पी चौदह सौ साठ, I R चौंसठ, बी एच पी इकहत्तर, Jaya, Pusa R H, Taravari, Basmati one, Pusa Sugandh दो, पूसा सुगंध तीन, पी ग्यारह सौ इक्कीस और पी पच्चीस सौ ग्यारह, रत्ना, विकास तथा माही सुगंधा आदि। यानी कि जो भी धान उगाना चाहते हैं उन धान की किस्मों को चयन करें और आसपास के जो किसान ज़्यादा पैदावार कर रहे हैं उनका भी आप चयन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही चयन की बात, क्योंकि चयन आपको ही करना है। अब जहां तक नर्सरी तैयार करने की बात है तो दोस्तों इसमें कई ऐसे चरण हैं जिसमें आपको उसमें ध्यान रखने की जरूरत है और तभी जो है आप इससे अच्छी नर्सरी तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहला चरण है दोस्तों खेत का चुनाव और तथा तैयारी। तो दोस्तों, खेत का चुनाव करते समय आपको ध्यान रखना है कि दोमट और चिकनी मिट्टी धान की नर्सरी के लिए उपयुक्त होती है और नर्सरी लगाने के पहले खेत की दो से तीन जुताई करके मिट्टी को समतल और भुरभुरा बना लेना चाहिए। वहीं खेत में पानी की निकासी के लिए उचित इंतजाम होना चाहिए। दोस्तों, अगर पानी की निकासी अच्छी नहीं है तो उसमें पानी भर जाएगा और नर्सरी जो है अच्छी तैयार नहीं हो पाएगा। अब बात रही दोस्तों नर्सरी का समय। दोस्तों, धान की जो किस्में मध्यम से और देर से पकती हैं उनकी रोपाई जून के दूसरे सप्ताह में करना उचित होता है। वहीं देर से पकने वाली किस्मों की रोपाई जून के दूसरे से तीसरे सप्ताह तक करना चाहिए।
अब बात रही दोस्तों कि नर्सरी में क्यारी बनाना भी अपने आप में उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। धान की नर्सरी क्यारी बनाकर तैयार की जाती है। इसके लिए एक मीटर से लेकर डेढ़ मीटर चौड़ी तथा चार से लेकर पाँच मीटर लंबी क्यारियां तैयार करना पड़ता है और इसमें बुआई और इस धान की पौधा निकालने में काफी आसानी होती है। अब बात रही दोस्तों नर्सरी के लिए बीज की मात्रा कितनी होनी चाहिए। क्यारियां तैयार करने के बाद उपचारित धान के बीज का प्रति वर्ग मीटर 50 से लेकर 80 ग्राम बीज का छिड़काव करना चाहिए। विभिन्न किस्मों के अनुसार प्रति हेक्टेयर लगभग 25 से 35 किलोग्राम बीज की जरूरत पड़ती है। साथ ही बता दें दोस्तों, नर्सरी में तय दर के हिसाब से बीज डालना चाहिए। इससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है और पौधे खराब होने की संभावना कम हो जाती है। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज दोस्तों बीजोपचार, क्योंकि अगर आप बीज का उपचार कर लेते हैं तो आपका जो पौध है वो एक तो रोग रहित होगी और स्वस्थ भी होगी। दोस्तों धान की फसल को विभिन्न रोगों से बचाने के लिए नर्सरी लगाने से पहले बीज को अनुशंसित दवाइयों से उपचारित कर लेना चाहिए। वहीं थोथे बीज को हटाने के लिए दो फीसदी नमक के घोल में बीजों को डालें, अच्छी तरह से मिलाएं और उसमें जो अच्छा धान है उसको चयन करके आप बीजोपचार करके आप नर्सरी में बुआई करें। तो दोस्तों धान की बिजाई करने से पहले बीजों को अंकुरित कर लेना चाहिए। इसके लिए बीजों को जूट के बोरे में भर लें। इसके बाद इसको 15 से 20 घंटों के लिए पानी में भीगने दें। इसके पश्चात बीजों को अच्छी तरह सुखा लें और फिर बिजाई करें। वहीं बिजाई के बाद पक्षियों से दो से तीन दिनों तक बचाव करें जब तक कि बीज उग न जाएं। अब बात रही दोस्तों नर्सरी में खाद व उर्वरक का उपयोग कैसे करना चाहिए। पौधे के अच्छे विकास के लिए धान नर्सरी में प्रति 100 वर्ग मीटर में दो से तीन किलोग्राम यूरिया, तीन किलोग्राम सुपर फास्फेट और एक किलोग्राम पोटास का प्रयोग करना चाहिए। कुछ दिनों पश्चात यदि पौधों में पीलापन दिखाई दे तो एक किलोग्राम जिंक सल्फेट तथा आधा किलोग्राम चूना लेकर 50 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए। अब बात रही दोस्तों सिंचाई की। पौधों के अच्छे अंकुरण के लिए पानी की बेहद जरूरत होती है। सिंचाई के समय क्यारियों में पानी नहीं होना चाहिए, लेकिन तीन से चार दिनों बाद क्यारियों को तर रखना चाहिए। वहीं जब पौधा पाँच सेंटीमीटर तक बढ़ जाए तब खेत में एक से दो सेंटीमीटर पानी भरकर रखना चाहिए। तो दोस्तों ये तो रही dhan ki nursery के संबंध में कुछ विशेष बातें। जय किसान दोस्तों।